हलो फ्रेंड्स चटपटी रसोई वित कविता में एक पर फिर से आपका स्वागत है आज जो रेसेपी में आपके साथ शेयर करने चाहरे हैं वह है वेज बर्गर यह बहुत ही सिंपल और डिफरेंट रेसेपी हैं आप इसे जरू ट्राइक किजिए यह आपको बहुत ही nic мі to ismei हम यूज करेंगे हिहां घीर करेंगी हैं यहांपर ऑफ घा माड़ तो आप इनको इस तरह से ना बार इक बार की संसरल से हैं तो एभा बहुत ही टेस्टिय लगे थ्यावरिया और कुमेने बॉइल करके से छील हैं तो अब आगी को देखते हैं यहां यह पैसर जैसे यहां पर मैंने ब्रेड क्रम्स लिए हैं, अगर आपके पास ब्रेड क्रम्स नहीं है तो आप दो ब्रेड को मिक्सी जार में अच्छे से दरदरा पीस लीजिए, तो यह देखे हमें इस तरह से रेडी करना है, यहां पर मैंने पता गोबी को भी अच्छे से चॉप कर लिया है और अब मैंने यहां पर लिया है दो बड़े चमच मैदा दो चमच मैस में कॉन फ्लॉर एड कर रही हूं दोनों इक्वल कॉन्टिटी में इसको हम बाद में रेडी करेंगे तो अभी हम सबसे पहले एक बाउल लेंगे और आलू को यहां पर अच्छी से ग्रेट कर लेंगे आप चाहें तो मैशर की हल्प से इसको मैश भी कर सकते हैं तो मैं यहां पर आलू को अच्छी से ग्रेट कर रही हूं तो हमारे आलू ग्रेट हो चुके हैं अब इसमें देखें मैं आड़ करूंगी गाजर इसके बाद हम अध्रकलेस उनका पेस्ट लेंगे आप चाहे तो रेडि मिर्ट ले सकते हैं या फिक घर पर बना सकते हैं इसके बाद मैंने तीन से चाहरी मिर्च ली थी एक चोटा चमच जीरा लिया है पाउडर एक चोटा चमच गरम मसाला आधा चोटा चमच चामच चाट मसाला और यहां पर मैं अब आड़ कर रही हूं देट टी तो इसको हम थोड़ा सा इसमें डाल के मीख कर लेंगे ताकि जो हमारे टिक हैं वो कुआई बने और अच्छी तो इसमें आप खुलती नहीं है अपने तो अब हम इसमें मिक्सर की टिक चैक बनाएंगे लेकिन से पहले हम इसमें मैधा और डालते होई हम इस तरह इसको मिक् तो अब हम यहां पर टिक्किया बनाएंगे थोड़ा साथ पर और टिक्किया बनाना शुरू करेंगे आपको बनाना आप बना सकते हैं तो यह देखिए इस तरह से हमारी जो टिक्किया है वह इस तरह से शेप लेती हुई रेडी होगी तो यह देखिए इस तरह से हमारी टिक्कि बन जाएगी तो हमारी टिक्किया सारी रेडी हो चुकी है अब हम यहां पर मैद और कॉन फ्लॉर और यह ब्रेड कम्स को लेंगे तो सबसे पहले हम यहां पर गैस ओन करेंगे और ओल को गरम करेंगे तो जब तक हमारा यह ओल गरम होगा तब तक हम टिक्कियों को मैदे वाले इसमें डीप करेंगे अच्छे से और फिर ब्रेड कम्स में रखके इस तरह से इसको भी ब्रेड कम्स से अच्छे से इसको रैप कर देंगे तो ओल को हमने हमारा गरम हो चुक है उसको हम फलेम को मीडियम करेंगे और एक ही करके अपनी टिक्कियों को इस तरह से हम इसमें चोड़ना शुरू करेंगे यहाँ पर हमें धियान रखना है कि जो हमारा ओयल अच्छी से गरम होने के बाद इसको मीडियम फ्लेम पर आप कर दीजे ताकि जो हमारे टिक्या है वो बहार के साथ-साथ अंदर से भी वो अच्छी से सिख जाएं हमारी टीक्या का सुखने बढ़ी आज चुका है दो पुरूदे कमें पीडिया जब कि अमें पुरूदे एपस्पूदार बाढ़ी देखने के लिए उड़ा अपने चोटपाइब दिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजी दो जेए अब हम यहापर गैस आप करेंगे और तो मैं अपने बुर्गर को यहांपे सचने के layer This coherent 토끼 कर रही है ऐसे खाना हे अब न üzद Purdue कि ऑपने यहांपे एक न पर इसमें माद रही हुँ अब फिर इसमें और दोनों साइड से का हलका मूं इस तरह से सच लेंगे तो यह दोनों तरफ से हमारी जो बर्गर्स है वो इस तरह से सिख चुके हैं यह दिखे थोड़ा थोड़ा में इतना कलर भी अच्छा आ गया है तो आप हम इनको रेडी करेंगे तो मैंने यह आपर पीजा टॉपिंग लगाया है आपके पास पास्ता टॉपिंग हो या फिर पास लगा सकते हैं इसके बाद फिर हम यह पर थोड़ा से यह पताबव भूं पीस में डाल देंगे। जस इसके बाद हम इसमद टालेंगे थोड़ा सा ग्रीन चटनी है तो इसके बाद हम से उपर थोड़ा तो ऑड़ा इसे पता भभा भी इस तरह कज़र काटी थी खाल रख लिए और इसके बाद हम टिक रखेंगे और फिर में यहां पर मीओनी ले रहे हूं मीओनि कि इसका टेस्ट बहुत अच्छा आता है तो हमनी आमयोनी लगा ली है और इसके बाद हम टेमेटो सॉस लगा लिए या पर आप इसके अलाबा और भी जो इसमें एड़ करना चाते हैं आप भी यूट कर सकते हैं जैसे कि स्वीट कॉन वगेरा या कुछ भी और इसमें हम थोड़ थोड़ा सा चाट मसाला भी इसमें एड़ कर देंगे अब हम इसको टूथपीक लगा कर इसको रेडी कर देंगे तो हमारे जो बर्गर रेडी हो चुके हैं तो अगर आपको मेरी रेसेपी पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक किजिए शेयर किजिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब किजिए मिलते है नही रेसेपी के सब्सक्राइब कर दो